नमस्कार दोस्तों, मैं kuldeep saluja इस वीडियो में बताऊंगा घर के अंदर Toilet Bathroom के बारे में। Toilet Bathroom चाहे घर छोटा हो या बड़ा, सभी घरों की आवश्यकता होती है, पर टॉयलेट घर में बनाना कहाँ चाहिए उसके लिए यह है कि टॉयलेट कभी भी घर का ईशान कोण, उत्तर पूर्व का जो कोना होता है, इस यहाँ नहीं बनाना चाहिए। इसके अलावा टॉयलेट कहीं भी बनाया जा सकता है और मध्य स्थान को छोड़ना चाहिए, पर इस दिशा में Toilet Bathroom नहीं बनाना चाहिए। दूसरा, टॉयलेट में महत्वपूर्ण बैठना, बैठना कैसे चाहिए। जब टॉयलेट के कमोड शीट पे आप बैठते हैं, टॉयलेट शीट पे जब आप बैठते हैं तो ध्यान रखिए, जैसे दिशाएं पूर्व, दक्षिण, पश्चिम, उत्तर। कब पूर्व दिशा से सूर्य देवता हमें नज़र आते हैं, जो जीवित देवता है, नज़र भी आते हैं सूर्य देवता। तो सबसे पहले ये बात है कि हमें कभी भी पूर्व दिशा की ओर पीठ करके, यानी मुंह पश्चिम की ओर रख के टॉयलेट में कमोड नहीं लगवाना चाहिए। कमोड बेस्ट तो ये है कि दक्षिण या उत्तर इस दिशा में लगे। जैसे एक ये समझो पूरा एक टॉयलेट है तो यहाँ कमोड लग जाए दिक्कत नहीं, यहाँ कमोड लग जाए दिक्कत नहीं, और ज़रूरत पड़े तो यहाँ लग जाए, पर कभी भी कमोड यहाँ नहीं लगाना है। तो इससे कि आपकी पीठ पूरब दिशा की ओर आ गई। अच्छी स्थिति यह है, पर इसका विरोध करते हैं बहुत से लोग, पर अनुभव में आया है कि जिनके कमोड इस यहाँ लगे हुए हैं उन्हें कोई जीवन में दिक्कत नहीं आती, जीवन ठीक ठाक चलता रहता है। एक और बात आती है, अब ये, ये, इस, ये टॉयलेट ही समझ लीजिएगा, तो इसमें अंदर आने का रास्ता यदि वास्तुनुकूल अपन बनाते हैं तो देखिए, यहाँ तो यहाँ से रास्ता कि साउथ में रखना है, पूर्व में रखना तो यहाँ रखिएगा, उत्तर में रखना तो यहाँ रखिएगा, और पश्चिम में रखना तो यहाँ रखिएगा। इससे क्या होगा कि आपका प्लेसमेंट ऑफ अरेंजमेंट जो पूरा अंदर का होगा सही तरीके से हो जाएगा। कमोड के लिए एक व्यवहारिक है, मतलब यूँ तो जहाँ दरवाज़ा उसके हिसाब से आप सेट करेंगे, पर व्यवहारिकता है कि जहाँ भी हो, जैसे यहाँ तो कोशिश करिएगा कि यहाँ, यहाँ कहीं कमोड आ जाए या यहाँ कहीं कमोड आ जाए, यानी पहले कमोड उसके बाद नल की टोटियाँ हों, क्योंकि आदमी दिन में पाँच सात बार यूरिनल के लिए, टॉयलेट के लिए दो चार बार चला जाता है कई बार, पर नहाने का एक को एक आध दो बार उसको मौका आता है। यदि पहले नल की टोटियाँ होंगी, दूर यदि टॉयलेट कमोड बना होगा तो ये फर्श गीला रह गया, अब आदमी आया पूरा गीला हो, पैर गीले होंगे, यहाँ के बैठे जाएगा तो घर का फर्श गीला करेगा। तो इस तरह बनाइए, उसको सेट करिए दरवाजे के हिसाब से कि पहले कमोड और बाद में नल की टोटियाँ हों। और इस वहम में बिल्कुल मत पड़िए कि साहब वो ईशान में होनी चाहिए नल, नॉर्थ में होना चाहिए, पूर्व में नल, जहाँ सुविधाजनक तरीके से नल हो लगे, नहाने करने में दिक्कत नहीं आए, नहाते वक्त आप हाथ हिलाते हैं करते हैं तो हाथ पैर में कहीं कोना लगे नहीं।
अब होता है इसमें रखने वाले सामान, भाई शैम्पू, साबुन, तौलिया, ब्रश, वो तो जहाँ आपको उचित लगे कर लेंगे, पर अलमारी टाइप बनाना हो तो देखिए यदि आपने वास्तुनुकूल दरवाज़ा रखा है तो उसके लिए सबसे अच्छी जगह यहाँ बनेगा, ये दरवाज़ा तो भी यहाँ बनेगा, ये है तो भी यहाँ बनाना चाहिए, यहाँ कहीं बनाना चाहिए, पश्चिम या दक्षिण में बनाना चाहिए, एक ध्यान रखना चाहिए। गीजर लगाना है तो कोशिश करिए गीजर अग्नेय कोण में लगे, गीजर यहाँ लगे या यहाँ लगे, ये कोना गीजर के लिए कि बाथरूम के अंदर गीजर यहाँ दरवाजे के ऊपर लग जाए, साइड में लग जाए, गीजर यहाँ होना चाहिए, ठीक है ना। एक बात और है कि शास्त्र, अब रहा कि शास्त्रों में तो टॉयलेट का निषेध किया गया है। पुराने ज़माने में जो थे तो घरों के अंदर टॉयलेट होते ही नहीं थे, लोग जंग, जब शास्त्र लिखे गए लोग जंगल में जाते थे और नहाने के लिए सार्वजनिक स्थान में जाते थे और या वहाँ से नल सार्वजनिक कुएँ से पानी भर के लाते थे, वो घर में नहा लेते थे। तो बाथरूम का जिक्र जरूर किया गया है कि उत्तर या पूर्व दिशा में बाथरूम हो सकता है, वो आज भी हो सकता है। आप यहाँ सिर्फ बाथरूम नहाने के लिए, सिर्फ नहाने के लिए, टॉयलेट के लिए नहीं। तो यहाँ इस जगह का उपयोग का वर्णन किया कि यहाँ तो पूजा का स्थान होता था पुराने ज़माने में, लिखा है शास्त्रों में, यहाँ नहाने का या यहाँ नहाने का लिखा है, ठीक है ना। अब आज की तारीख में तो घर प्लाट छोटा या बड़ा, तीन चार टॉयलेट होते हैं और अटैच लेट बाथ होते हैं, एक आध गेस्ट टॉयलेट भी होता है, जो बड़े घर है वहाँ मेड टॉयलेट भी होता है। तो उसके लिए आप टॉयलेट अपनी सुविधा अनुसार इस जगह को छोड़कर कहीं भी बना सकते हैं। और उनको बनाते वक्त आपको एक ध्यान रखने का है, एक तो जब नई, जब पुराना घर बनाते हैं अलग बात है, पर नया बन रहा है तो एक संकन स्लैब होता है कि टॉयलेट बाथरूम के हिस्से की छत आठ से दस इंच नीचे बना दी जाती है, ताकि जो इनके टॉयलेट बाथरूम के पाइप्स हैं वो उसके अंदर रहते हैं, तो घर का फ्लोर लेवल बराबर हो जाता है। अब आपको इधर तो टॉयलेट बनाना नहीं है, पर इधर और इधर आप ध्यान रखिए, इंडियन स्टाइल का कमोड मत लगाइएगा। जो अपन बैठते हैं इंडियन स्टाइल में, वो कमोड से क्या होता है कि वो, वो ज़मीन से ऊपर आ जाता है, तो इधर का फर्श ऊंचा नहीं होना चाहिए, ये बहुत बड़ा वास्तु दोष होता है। तो यहाँ पर तो वेस्टर्न स्टाइल के लगाइए या दीवार पे माउंट होने वाला कमोड लगाइए, ताकि यहाँ का फर्श ऊंचा नहीं हो। तो इंडियन स्टाइल कमोड आप दक्षिण या पश्चिम में लगा सकते हैं, और कोशिश करिए कि बहुत ज़्यादा ऊंचा ना हो, जितना कम हो, हाइट उसकी कम हो, तो यहाँ इंडियन स्टाइल कमोड लग सकता है। वेस्टर्न स्टाइल का कमोड तो आप जा चाहे लगा सकते हैं। इसी के साथ एक ध्यान और रखिए, फ्लोर लेवल की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा वास्तु में। तो यदि पूर्व में यानी इसके तीन हिस्से करें तो ये दो हिस्से, ये हिस्सा तो वास्तु टॉयलेट बाथरूम के ही, है ही नहीं, तो ये बीच का हिस्सा या यहाँ, यदि यहाँ टॉयलेट बाथरूम बनता है तो यहाँ का फ्लोर लेवल यदि एक आध इंच नीचा रहे कि पानी बह के बाहर ना आए तो लगाया जा सकता है। पर दक्षिण और पश्चिम में और बाकी इन दिशाओं में यदि टॉयलेट आ रहा है तो तीन चार टॉयलेट बन रहे हैं, कहीं ना कहीं आ ही जाएगा।
तो यहाँ का फ्लोर लेवल घर के फ्लोर लेवल के बराबर होना चाहिए, इसका पानी बह के बाहर ना आए तो आप दरवाजे पर एक राइजर लगा दीजिए, एक इंच दो इंच ऊंची पानी की ईंट की वो पत्थर की पट्टी लगा दीजिएगा ताकि पानी बाहर ना आए। हाँ, टॉयलेट के अंदर, बाथरूम के अंदर इस हिस्से में आप आधे इंच का ढाल दे सकते हो ताकि पानी की निकासी आराम से हो सके, ठीक है ना। और यदि आप पढ़ते होंगे कई किताबों में, मैगजीन में, आर्टिकल्स में कि भाई दक्षिण पश्चिम में टॉयलेट नहीं बनाना चाहिए, बहुत गलत होता है। उसके पीछे रीज़न ही यही है कि इधर ना बनाने के पीछे रीज़न ये कि ये जगह भारी रखने की जगह है, कहीं ऐसा ना हो कि आप यहाँ गड्ढा कर दें, तो इसलिए उसके लिए मना कर देते हैं। पर आप बना सकते हैं, निश्चिंत होकर बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है। एक बात और होती है, बहुत से लोग बोलते हैं टॉयलेट की जो जो है जो है सीढ़ियों के नीचे नहीं बनाना चाहिए। यदि किसी घर के नीचे सीढ़ियों के नीचे टॉयलेट बना और घर में कोई परेशानी चल रही है तो सीधा सब आपका टॉयलेट गलत जगह बना है, बिल्कुल गलत बात है। मेरे खुद जिस मकान में मैंने अपनी ज़िंदगी के साठ साल निकाले हैं, उस मकान में टॉयलेट जो है सीढ़ियों के एक नीचे भी था, हमें कोई दिक्कत नहीं, अच्छी ज़िंदगी चली है, उससे कोई दिक्कत नहीं आई। एक बात और दूसरा, शास्त्रों में इसलिए लिखा गया है कि शास्त्रों पुराने ज़माने में स्लैब सिस्टम था ही नहीं, सीधी ठोस मतलब ईंट की सीढ़ियाँ बनती थी और उस वक्त सलाह दी जाती थी कि ठोस बनती थी और वजन देना इधर, तो दक्षिण पश्चिम में जो बन, चार्ट बना हुआ पुराने ज़माने का, उसमें यहाँ पर सीढ़ियाँ दी गई हैं और सीढ़ियाँ ठोस हैं तो नीचे Toilet Bathroom बन नहीं सकता। अब ये तो अभी की व्यवस्था है कि वो स्लैब डाल देते हैं सरियों का, उसके बाद नीचे जगह बन जाती है और अब नीचे जगह उपयोग कर सकते हैं। तो निश्चित रहिए, आपके कहीं पर भी आपकी सीढ़ियों के नीचे यदि ऐसी व्यवस्था बनती है बिल्कुल बनाइएगा। इसी के साथ घर घर में जब Toilet Bathroom बनता है तो एक कोशिश करिएगा कि यदि टॉयलेट जहाँ भी और किचन ये दोनों पास पास ना हो, या और यहाँ ये पास पास है और किचन या एक कमरा ऐसा है जिसके अंदर नहाना भी हो रहा है और खाना भी बन रहा है, ऐसी कोई व्यवस्था है तो देखिए वहाँ रहने वालों का जीवन काफ़ी कठिन होता है और उनका स्वास्थ्य भी खराब रहता है, व्यापार में लाभ भी कम होता है और उस घर घर की जो कन्या संतान है वो नाखुश होती है। तो ये तो ना तो अंदर नहाने टॉयलेट, नहाने की टॉयलेट तो होगा नहीं किचन में, नहाने की व्यवस्था और बाथरूम और किचन एक ही रूम में होता है, वो गलत है। यदि किचन और टॉयलेट का दरवाजे, किचन और टॉयलेट दोनों दरवाजे पास पास हैं, दरवाजे अलग अलग हैं, एक टॉयलेट एक बाथ एक किचन है, दरवाजे अलग अलग पर पास पास हैं, उस घर की कन्या अशांत रहती हैं, नाखुश रहती हैं, ठीक है ना। तो बेहतर होगा कि आप इनको पास पास नहीं, इसका दरवाज़ा आगे पीछे कर दें, एक सीध में ना हो, ठीक है कि नहीं, हाँ ना हो। तो दोस्तों ये छोटी छोटी बातें आप इनका ध्यान रखिएगा, निश्चित मानिएगा कि आप इन बात ध्यान रखेंगे तो आपका जीवन सुखद और सरल रहेगा। धन्यवाद।